दोस्तों, सीढ़ियों की ज़रूरत उन्हें है जिन्हें छत तक जाना है। मेरी मंजिल तो आसमान है और रास्ता खुद ही बनाना है। नमस्कार दोस्तों, C N W Veraval depot में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं आपके साथ Anil Thakar, technician in C N W Veraval. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, LHB रेक के power car व Pantry Car में automatic fire detection and suppression system लगाया गया है। आइए देखते हैं और इस सिस्टम को समझने का प्रयास करते हैं। साथ ही साथ ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि उसके कौन-कौन से कंपोनेंट्स हैं और automatic fire detection and suppression system कैसे कार्य करता है। दोस्तों, यह एक सेफ्टी रिलेटेड सिस्टम है जिसे लगाने का उद्देश्य यह है कि यदि किसी कारणवश power car व Pantry Car में आग लगने की घटना बनती है, तब कैसे हम उस आग को कवर करके बुझा सके जिससे जान माल की हानि कम हो। दोस्तों, ये सिस्टम दो तरीके से काम करता है, ऑटोमेटिक और मैनुअली। उससे पहले कि यह सिस्टम कैसे काम करता है, हमारे लिए यह जानना बहुत ही ज़रूरी है कि सिस्टम में कौन-कौन से कंपोनेंट्स कार्य करते हैं और उनकी विशेषताएं क्या है। सबसे पहले एसबीसी यानी स्विच बोर्ड कैबिनेट, जिससे पूरे इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट को सप्लाई मिलती है। इसमें सभी सिस्टम को ऑन ऑफ करने के लिए एमसीबी दिया गया है। दोस्तों, automatic fire detection system के लिए यहाँ पर एमसीबी दिया गया है, जिसका ऑन पोजीशन में होना बहुत ही आवश्यक है। मैं उन सभी on duty power car staff को बताना चाहूँगा कि इसका विशेष ध्यान रखें। इसके बाद ये कंट्रोल पैनल है, जिसमें ये स्ट्रोब लाइट लगी हुई है। यह सप्रेशन सिस्टम का मैनुअल एक्टिवेशन पुश बटन है। यह प्री अलार्म इंडिकेशन बजर है, इसमें भी विजुअल और ऑडियो अलार्म दिखता है। आगे देखते हैं, यह green light power on off के लिए है। दूसरी लाइट सिस्टम को हेल्दी शो करता है। तीसरी लाइट जो है फॉल्ट को इंडिकेट करती है। लास्ट में यह अलार्म लाइट है, यह स्ट्रोब लाइट और प्री बजर के एक्टिवेट के समय ब्लिम करती है। और यह सिस्टम को रीसेट करने के लिए रीसेट बटन दिया गया है। अब पावर कंट्रोल पैनल के अंदर देखते हैं।
दोस्तों, ये पूरा सिस्टम जो है 24 वोल्ट इलेक्ट्रिक सप्लाई पर कार्य करता है। यह डीसी-डीसी कन्वर्टर है। इसका कार्य है power car के 110 वोल्ट को 24 वोल्ट में कन्वर्ट करके बैटरी को सप्लाई करना। यह पावर बैकअप बैटरी है जो कि 12-12 वोल्ट की है और दोनों को सीरीज़ में लगाया गया है। यदि इनकेस power car से इलेक्ट्रिक सप्लाई ना मिले, उस कंडीशन में यह पावर बैकअप का काम करती है। इसका मिनिमम समय सिक्स टू एट आवर्स है, जिससे पूरे सिस्टम को ऑन पोजीशन में रहेगा। साथ ही साथ सिस्टम को चलाने के लिए मिनिमम 18 वोल्ट होना भी ज़रूरी है। इसके बाद यह नाइट्रोजन सिलेंडर है, जिसका कैपेसिटी 50 लीटर की है, जिसके अंदर 150 से लेकर 200 केजी सीएम स्क्वायर तक प्रेशर रहता है। यहाँ पर एक मैग्नेट वाल लगा हुआ है जो कि कंट्रोल पैनल के साथ जुड़ा हुआ है। मैग्नेट वाल के ऊपर से यह पाइपलाइन यहाँ से होता हुआ वाटर सिलेंडर के साथ कनेक्टेड है। यह 80 लीटर के दो वाटर सिलेंडर है। वाटर सिलेंडर के दूसरे सिरे से पाइपलाइन जनरेटर रूम के साथ कनेक्टेड है। आइए अब जनरेटर रूम में चलते हैं। दोस्तों, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं दो डीजी सेट लगे हुए हैं और जो वाटर सिलेंडर से पाइपलाइन आई है उस पर यहाँ नोजल लगे हुए हैं। यहाँ पर दोनों डीजी सेट के ऊपर दो सेंसर लगे हुए हैं। यह Smoke-detector सेंसर है और यह मेरे लेफ्ट साइड वाला हीट डिटेक्टर सेंसर है। यह दोनों सेंसर कंट्रोल पैनल से जुड़े रहते हैं और हीट और स्मोक को सेंस करके कंट्रोल पैनल को सिग्नल भेजते हैं, जिससे पूरा सिस्टम एक्चुएट होता है। दोस्तों, Smoke-detector सेंसर जो है वो 3% ओबीएस पर मीटर पे एक्चुएट होता है और हीट डिटेक्शन सेंसर जो है 90 डिग्री सेल्सियस पर एक्चुएट होता है। इसके साथ साथ एक लीनियर हीट डिटेक्टर केबल भी लगाया गया है जो कि 105 डिग्री सेल्सियस से 110 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर एक्चुएट होता है। जब इतना टेम्परेचर रूफ पे होता है तब यह कंट्रोल पैनल को सिग्नल भेजता है। सो फ्रेंड्स, अभी आपको इतना तो पता चल ही गया होगा कि सिस्टम को एक्चुएट करने के लिए हमारे पास तीन जरिए है। पहला Smoke-detector, दूसरा हीट डिटेक्टर और तीसरा लीनियर केबल।
आइए अब देखते हैं यह सिस्टम कैसे कार्य करता है। दोस्तों, जब हम जनरेटर को स्टार्ट करते हैं, इनकेस यदि उस समय जनरेटर से धुआं आता है तो उस कंडीशन में हमारा Smoke-detector सेंसर जो है वो एक्चुएट हो जाता है। उस समय प्री अलार्म बजर बजेगा, मगर Suppression system एक्चुएट नहीं होगा। प्री अलार्म बजर बजने पर on duty power car staff अपने जनरेटर रूम को चेक करेगा। यदि कोई आग लगने की घटना नहीं है और सिर्फ धुएं की वजह से Smoke-detector एक्चुएट हुआ है, तब कंट्रोल पैनल से सिस्टम को रीसेट किया जा सकता है। यदि जनरेटर कार चेक करने के दौरान स्टाफ को कहीं आग लगी हुई दिखाई देती है, उस कंडीशन में power car स्टाफ यह Suppression system के मैनुअल बटन को दबाएगा, जिसके प्रेस करते ही Suppression system एक्चुएट हो जाएगा। सिस्टम एक्चुएट होते ही कंट्रोल पैनल जो है वो डीजी पैनल को सिग्नल भेजेगा। डीजी पैनल विद इन सेकंड दोनों डीजी को स्विच ऑफ करेगा। डीजी सेट स्विच ऑफ होने के बाद 30 सेकंड के अंदर अंदर कंट्रोल पैनल जो है मैग्नेटिक कॉइल को सिग्नल भेजेगा। मैग्नेटिक कॉइल जो है सिलेंडर में लगे स्पेंडल को ऊपर उठाता है, जिससे हाई प्रेशर नाइट्रोजन गैस इस पाइपलाइन के द्वारा वाटर सिलेंडर में एंटर करता है और पानी को हाई प्रेशर वाटर मिस्ट में कन्वर्ट करता है। इसके बाद दूसरे वाटर सिलेंडर के आउटपुट से high pressure water mist pipeline पर लगे नोजल के द्वारा पानी का स्प्रे करता है, जो कि प्रेशराइज छोटे ड्रॉपलेट्स में होता है, जिससे पूरी आग को कवर करके बुझाया जा सकता है। वाटर मिस्ट का फ़ायदा यह है कि एक तो वो पूरी आग को कवर करता है और छोटे-छोटे ड्रॉपलेट में होने के कारण आग को ज़्यादा फैलने से रोकता है। यहाँ पर एक सिचुएशन ये बनता है कि यदि इनकेस मैग्नेटिक कॉइल काम नहीं करता, उस कंडीशन में नाइट्रोजन सिलेंडर के ऊपर यह मैनुअल हैंडल दिया गया है, जिसमें एक पिन लगी हुई है। हमें उस पिन को निकालकर हैंडल को नीचे की तरफ खींचना है, जिससे Suppression system एक्चुएट होगा।
आइए अब बात करते हैं हीट डिटेक्टर और लीनियर हीट डिटेक्टर केबल के बारे में। जैसा कि मैंने पहले आपको बताया, हीट डिटेक्टर 90 डिग्री सेल्सियस पर एक्चुएट होता है टेम्परेचर पे, और linear heat detector cable 105 degree Celsius से 110 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जब रूफ पे आता है तब वो एक्चुएट होता है। जब भी कोई आग लगने की घटना बनती है उस दौरान हीट डिटेक्टर एक्चुएट होता है और कंट्रोल पैनल को सिग्नल भेजता है। कंट्रोल पैनल पे सिग्नल मिलते ही सिस्टम ऑटोमेटिक एक्चुएट हो जाता है, जिसमें भी सेम प्रोसेस फॉलो होता है। स्ट्रोब लाइट जलेगी और अलार्म बजेगा। कंट्रोल पैनल से डीजी पैनल को सिग्नल मिलेगा, विद इन सेकंड दोनों डीजी को स्विच ऑफ करेगा। दोनों डीजी स्विच ऑफ होने के बाद विद इन थर्टी सेकंड के अंदर अंदर मैग्नेटिक कॉइल को सिग्नल मिलेगा। मैग्नेटिक कॉइल स्पेंडल को ऊपर उठाएगा, जिससे high pressure nitrogen gas pipeline के द्वारा वाटर सिलेंडर में एंटर करेगा, जिससे हाई प्रेशर वाटर मिस्ट बन के नोजल के द्वारा पूरे जनरेटर रूम में स्प्रे होगा और पूरी आग को कवर करके बुझाया जाएगा। दोस्तों, अपने हौसले को ये मत बताओ कि तुम्हारी परेशानी कितनी बड़ी है, बल्कि अपनी परेशानी को ये बताओ कि तुम्हारा हौसला कितना बड़ा है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये मेरा वीडियो बहुत पसंद आया होगा। आप प्लीज़ अपना बहुत ख्याल रखिएगा। धन्यवाद।